Hello friends, मैं हूं गीता और आज हम बनाएंगे बिना गैस जलाए बिना किसी मेहनत के इतनी टेस्टी और हेल्दी आइसक्रीम कि एक बार आपने ये बना ली ना तो मार्केट की सारी आइसक्रीम भूल जाएंगे। खाने में इतनी गजब की बनती है और बिना किसी मेहनत के ये हेल्दी भी होती है और टेस्टी भी होती है, तो बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे ले लिया है एक कच्चा नारियल। ये पानी वाला जो कच्चा नारियल होता है ना वो है, इसमें से पानी निकाल लिया अलग और ये हमने तोड़ के इसको छोटे टुकड़ों में कर लिया है। अब हम इसको छीलेंगे ऊपर से, ये जो छिलके हैं ना वो हम निकाल देंगे। और ये एकदम कच्चा होता है ना तो इसके छिलके आसानी से निकल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से निकल जाते हैं। और आप छिलके समेत भी बनाएं तो कोई बात नहीं, लेकिन दिखने में थोड़ी सुंदर दिखती है ये, क्योंकि एकदम वाइट वाइट दिखती है ना तब अच्छी लगती है। यदि आपके पास ये कच्चा नारियल नहीं है तो आप नारियल का जो बुरादा होता है ना वो भी इसमें ले सकते हैं, लेकिन ये हो तो बहुत ही अच्छा है। ये बहुत हेल्दी भी होता है और ठंडा भी होता है और अच्छा भी लगता है, स्वाद भी बहुत अच्छा आता है और अक्सर मार्केट में मिल ही जाता है हमें ये। तो हमने छोटे छोटे पीसों में इसको कट कर लिया है। अभी हमने एक मिक्सी का झाड़ लिया है और उसमें डाल देंगे ये सारा कटा हुआ नारियल। ये जो हम चटनी वगैरह बनाते हैं ना सांभर के साथ, वही नारियल है। और यहाँ हमने लगभग पौन लीटर के करीब दूध लिया है और ये दूध डाल देंगे हम इसमें लगभग आधा कप। ये हम ऐसे पीसेंगे ना तो थोड़ा मुश्किल होगा, इसलिए हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, पानी की जगह हम दूध डाल के पीस लेंगे। अच्छे से पीस जाता है ये और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है दूध डालने से। तो ये देखिए एकदम बारीक पेस्ट बना लेना इसका। यदि आपको दूध कम लगे तो थोड़ा और डाल दीजिए और इसको अच्छे से पीस लीजिए, क्योंकि इसका पेस्ट है जो एकदम बारीक होना चाहिए। इसके बाद जो हमने दूध लिया है ना, बचा हुआ दूध, उसमें डालेंगे हम चीनी एक कप। चीनी अपने मीठे के अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इससे एकदम परफेक्ट मीठा हो जाएगा। अच्छे से घोल लेंगे चीनी और दूध को। उसके बाद हमने लिया है एक कप मिल्क पाउडर। आप कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। यदि आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप एक लीटर दूध लेते हैं ना, उसको आधा लीटर होने तक उसको अच्छे से पका लीजिए। वो क्या होता है, अच्छा एकदम गाढ़ा थोड़ा हो जाता है और अच्छी लगती है उसमें आइसक्रीम। तो यदि आपके पास मिल्क पाउडर है तो वो डाल दीजिए, नहीं है तो आप एक लीटर दूध को आधा लीटर होने तक पका लीजिए और फिर इसमें सारी चीज़ें मिला दीजिए। इसके बाद हमने फ्रेश कूटी हुई इलायची ली है एक चम्मच। पहले से कूट के रखी हुई इलायची में स्वाद इतना अच्छा नहीं आता है, उसकी खुशबू चली जाती है, इसलिए इलायची को हमेशा जब ज़रूरत पड़े उसी टाइम कूट के लिए अच्छा टेस्ट आता है। सारी चीज़ें मिलाने के बाद हमने एक मिक्सी का झाड़ ले लिया है बड़ा वाला, जिसमें हम जूस वगैरह बनाते हैं ना वो, और उसमें ये नारियल का पिसा हुआ बुरादा डाल देंगे। उसके बाद ये जो हमने गोल बनाया है ना दूध के अंदर वो डाल देंगे और सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करके हम इसको दो तीन बार अच्छे से चला लेंगे। इससे क्या होगा, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी।
इसमें आप चाहें तो ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो, लेकिन मैंने इसमें कुछ ऐड नहीं किया है। बस ड्राई फ्रूट वगैरह हम कुछ इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि इसका खुद का ही स्वाद बहुत ही अच्छा होगा। यहाँ हमने प्लास्टिक वाले जो सांचे होते हैं ना आइसक्रीम वाले, वो ले लिए हैं और उसमें हम सारे में डाल देंगे। यदि आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी कटोरी, गिलास, कप कुछ भी ले सकते हैं, किसी में भी जमा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये मोल्ड होना ज़रूरी है, किसी चीज़ में आप इसको जमा सकते हैं। फटाफट बन जाती है। पहले से दूध गर्म हुआ हुआ होता है ना, तब हमें गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं है। बस सारी चीज़ों को मिलाइए और जमा दीजिए। एक मैंने गिलास में डाल दिया है और इतने इसमें डाल दिए हैं। गिलास वाले में मैं थोड़ी सी टूटी फूटी डाल दूंगी क्योंकि आरुष को बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि बच्चों को थोड़ा इससे रंग बिरंगी चीज़ होती है ना तो उनको बहुत अच्छी लगती है और इससे स्वाद भी बहुत अच्छा आया था टूटी फूटी डालने से। आप चाहे तो इनमें भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इनमें नहीं डाली है। ऊपर से सिल्वर फॉइल लगा देते हैं अच्छे से ताकि इसमें आइस ना जमे। और उसके बाद हम लगाएंगे इसमें डंडी। आप चाहे तो डंडी बाद में भी लगा सकते हैं और पहले भी लगा सकते हैं। पहले लगाने से क्या हो, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, लेकिन मैं बार बार वीडियो शूट नहीं कर पाऊँगी इसलिए मैंने एक साथ ही लगा दी है। इसमें डंडी लगा दी है और ये ऐसे ही रख देंगे। इनको हम रख देंगे फ्रीजर में कम से कम सात आठ घंटे के लिए और फ्रिज को थोड़ा सा तेज़ रखें, एकदम धीमा नहीं रखें क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो जमने में थोड़ी सी मुश्किल होती है। तो ये देखिए अच्छे से जम चुकी है सात आठ घंटे बाद और इसको हम सिल्वर फॉइल निकाल लेते हैं। और यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि इसके ऊपर है ना थोड़ा झाग था ना, तो उस टाइम मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। झाग थोड़े से नीचे बैठने के बाद ये थोड़ी सी आधी हो चुकी है, तो थोड़ी सी ऐसे आइसक्रीम छोटी लग रही है पर बहुत ही अच्छी बनी है। देखिए एकदम क्रीमी और बहुत ही स्वादिष्ट आइसक्रीम बनके तैयार हुई है। बहुत ही कम खर्च में हम घर में इतनी सारी बनाकर तैयार कर सकते हैं, जब चाहे इसको खा सकते हैं। मैंने यहाँ पे नीचे बर्फ़ लगा के प्लेट ऊपर रख दी है क्योंकि मैं वीडियो बनाऊंगी, फ़ोटो लूँगी, जब तक बहुत टाइम लगेगा तो ये सारी पिघल जाएगी, गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं।